हाई दिस विवेक कुमार आज की क्लास में हम पढ़ेंगे एसीड बेस एंड सोल्ट आज की क्लास सुरू करने से पहले हमारा जो में मोटिव होगा कि अमल क्या होते हैं यह बेसिकली जो आज की क्लास है कि हिंदी मीडियम वालों के लिए ज्यादा इंपोर्टेंट है वैसे अ क् प्रीद करता है लौन मेटल के साथ किस परकार र्येक्ट करता है आज की क्लास में हो पड़ेंगे को ग्लास इस्टार्ट करने से पहले हम यह जानते हैं कि हम होता क्या है और चर糖 कि इनके बिच में मार्न डिफ्रेंस है जो कि आपको पता होना ऐसे टीक हैं तो अगर को ऺ से भ्रवे होते हैं बेटर होते हैं सभाद में क्या हूथ है बेसा ने क्या होते हैं धो जब में क्या होते हैं फैकर गन्स लिटमस्त पेपर होता है एक की निले लिटमस को निले से लाल हो जाता है यह जो अमल है हमारा नीले लिटमस को क्या कर देता है लाल कर देता है नीले लिटमस पर याद ही हम अमल की बुन्दे गिरा है तो वो लाल हो जाएगा और जो तीसरा पॉइंट है इसका यह बच्छो लाल लिटमस को क्या कर देगा नीला कर देगा एक बहुत इंपोटेंट है एडिंग है कि आम और छार में जो कि हम पिछले क्लास में पढ़ चुके है सायद 8 या 9 में हम पढ़ चुके है कि एसी डेट बेस में क्या डिफरेंस है ठीक है तो आज की क्लास की जो अगली पॉइंट होगी वह पढ़ेंगे कि एसीड किसके साथ रियक्ट करता है हाँ हाँ है एसीड में क्या होता है यह स्ट्रोंग एसीड होते है कुछ और कुछ होते हैं वीक एसीड यानि कि कुछ एसीड जो है न यह इसे कहते हैं इस्ट्रोंग एसीड जो कि जिनमें एच प्लस आइन की जो मात्रा है वह ज्यादा होती है और वीक एसीड में एच प्लस और यह होता है बच्चो दुरूबलम्न जो कि हमें बिना कि हमें कोई नुकसान नहीं पहुचाते है दुरूबलम्न का जो मैटर होता है यह हमें बिना किसी नुकसान के यह हमें नुकसान नहीं पहुचाते है जो इस्ट्रोंग अधिक हमें क्या होता है हमारी स्कीन पर गिर ग कहते है और यह कैसिप में ले लो बच्छों सी एस 3 सीड़ सीड़ेख एथे नों ही कम यह हो गया आपका वीक एस इसे कहते बच्छों शिरका क्या कहते है से नियुक्ता कहते है तो अगिशांपल of strong acid तो आप दोनों में से कोई भी लिख सकते हो, give the example of weak acid आप ये CS3, CSOS लिख देना, अगला जो heading है, वो strong base का है, और weak base का है, strong base में आगे बच्चो, NaOH sodium hydroxide, इसे strong base होता है, और weak base में हमारा हो गया, MgOH2 magnesium hydroxide ही हमारा होता है, weak base होता है, ठीक है, तो आगे की जो class है, इस में हम पढ़ेंगे, कि जो हमारा जो acid है, वो metal के साथ react करता है, तो क्या produce करता है, तो हम पढ़ेंगे उदासी निकरन अभी करिया, क्या पढ़ेंगे? उदासी नहीं करन अभिक्रिया इसे कहते हैं बच्चों इंग्लिस में न्यूट्रेलाइजेशन रियक्षन क्या कहते हैं न्यूट्रेलाइजेशन रियक्षन होता है क्या उदासी नहीं करन अभिक्रिया जब हम किसी अमल को किसी छार से रियक्ट करें यदि जब हम किसी अम्ल को हमकी किसे रियक्ट करें चार से रियक्ट करें तो हमारा क्या प्रोड्यूस होगा प्लस में हमारा सॉल्ट प्रोड्यूस होगा यानि कि और एस्टू प्रोड्यूस होगा यानि कि लवन प्रोड्यूस होगा और जल हमारा प्रोडिश होगा, जब हम किसी अमल एवं छार को रियक्ट करें, तो हमारा लवन एवं जल का निडमानो, तो ऐसी रिचानी कभी करिया काके लाती है, उदासी निकरां, अभी करिया, इंग्लिस में हो जाएगा, नूट्रालाइशन रियक्ट्ट्ट्ट्ट्ट् जब रियक्ट होता है तो बच्चो नूट्रालाइशन रियक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट क्सक्स Means रियंक से कि हमारा बच्चों बनेगा म formulas को सबस्य है क्या प्रोडूश होंक में आज़ तो यानि कि जब हम अधिल को स्वेक्ट से रियक्ट करते हैं टो बनता है Salt बनता है, क्या बनता है? Salt & Hydrogen When Metal reacts with Acid, Acid होगा हमारे HCl, Metal हम Na ले सकते हैं, कुछ भी Metal ले सकते हैं यहां पर बच्छो लगा लेना यह बैलेंसिंग एक्वेशन है यहां पर लग जाएगा तो एक जो हईड्रोजद की तो एक नमबर आजता है यह कूण सा साउन यहांड वो इनडिकेट करता है वह है बच्छो हिंदी में कहते है अहां तो यह सॉंड क्या करता है कि किसी भी डिद्व सन्माइं haidrogen्यास करिक्स को दिखाता है आगे है पंप एक्ष वेल्यू परते है थोरा हम क्या परते हैं जो first of all हमाला जो है sodium hydroxide एने ओवेच sodium है इसका produce कैसे होता है यह product कैसे होता है इसके यूज क्या क्या है ठीक है अभी हम इसके ओपर पड़ेंगे जब बच्चो एने सील को जब किसको एने सील को जब हम वाटर के साथ रियक्ट करते हैं बच्छों के साथ रियक्त करते हैं वाटर के साथ रियक्ट करते तो बच्चों हमारे एन ओवेच बनता है क्या बनता है एने ओवेच sodium hydroxide बन जाता है और हमारे दो गैस जो है वह बच्चों फ्रोडियोस होते है बहाम निकलते हैं वह एक तो H2 और एके Cl2 है ठीक है, जैसे कि NaCl को जो breakdown होगा आइंस में तो NA plus और CL minus में breakdown होगा, H2 और H plus और OH minus में तो जो plus sign है वो negative sign से react करेगा, NaOH produce होगा, एक H2 भखाज निकल जाएगा और जो दूसरा कहाँ से लोगो निकल जाएगा, Cl2 निकल जाएगा, अब इसको बैलेंस कर लेज़ेगा, ठीक है, तो इसके यूज है, sodium hydroxide के क्या है, कुछ, यूज है, H2 का कहा यूज होता है, Cl2 का कहा यूज होता है, और NaOH का कहा यूज होता है, ये देख ले ना बच्चो, NaOH, साबून बनाने के लिए इसका उपयोग होता है, इसका उपयोग होता है, हमारा sodium hydroxide का उपयोग होता है, H2 का उपयोग होता है, बच्चो वह इंधन के लिए होता है, बिसिकली हमारा जो इसका उपयोग है किसके लिए होता है, इंधन के लिए और क्लोरीन का उपयोग होता है, वो जल के पानी को साफ करने के लिए क्लोरीन का उपयोग किया जाता है, कि जल का पानी साफ है या नह इसका केमिकल फार्मूला क्या होता है इसका केमिकल फार्मूला होता है बच्छों सी ए ओ सी एल टू कई बार एक्जाम में पूछता है कि बलेचिंग पाउडर का केमिकल फार्मूला क्या है ठीक है तो इसकी जो बनने की विधी है जो पहले जो हमारे केल्सियम हाड्रोकसाइड होता है बच्छों सी ए ओ टू जब क्लोडीन से रिक्ट करें किससे रिक्ट कर लें वैं केल्सियम हाड्रोकसाइड रिक् प्रोड्यूस ब्लेचिंग पाउडर चीज ओ टू ठीक है तो जब क्लोडीन से रिक्ट करें तो बच्छों क्या हमारा प्रोड्यूस होता है थी ए ओ टू हमारा वाटर प्रोड्यूस होता है तो में जो चीज है केमिकल फार्मूला कई बार एक्जाम में पूश देता है कि बच्छों विड़नजग चून का केमिकल फार्मूला बता है राशायनिक सूतर बता है तो सी ए ओ इस नंबर के प्रोड्यूस होता है यह जो बच्छों हमारा बन जाएगा विड़नजग चून ब्लेचिंग पाउडर और इसका उप्योग का है बच्छों इसका उप्योग इसका उप्योग हो जाएगा जल की शुच्छता के लिए इसका उप्योग हो जाएगा तो दो चार उप्योग आपकी बुक में दे रखरों में आप इसे याद करने है ठीक है मैं अभी जो मेन पॉइंट हमारा हम एक्वेशन एक्वेशन पढ़ेंगा कि एक्वेशन में सब्सक्राइं में बेटा तक वह जा थर्ड जो है बत्चा मारा बेट सोडा क्या एं किसका ऑंय। unterstützen क्या क्या पाय सब्सक्राइब धर युट objects ृट्स ñ 3 Sodium Hydrogen carbonate ऐसका chemical formula क्या है Sodium Hydrogen carbonate यह कैसे produce होता है जब बच्छो एने CL में हमों है है कि को H2O से रियक्ट करें C02 से रियक्ट करें and ammonia से रियक्ट करें जब तो एक चार चीजह से रियक्ट होता है तो बच्चों Ammonium Chloride बनता है और हमारा Baking Soda बनता है क्या बनता है Baking Soda ऐसे तुम्हें बच्चों दिक्कत हो जागा याद करने में तो एक सिंपल से फार्ण होला है एक साल्ट होता है जब नमक में हम पानी डाले और फिर अमोनिया डाले जब 4 चीज़ों को पॉइंट से आप याद करो नमक पानी और अमोनिया जब हो जाएंगे तो अमोनियम Chloride बनेगा और क्या बनेगा बेकिंग सोडा का प्रोडूस होता है तो पूछ सकता है कि बेकिंग सोडा किस प्रकाइब प्रोडूस होता है उसके लिए आप रियक्शन लिखे ठीक है बेकिंग सोडा का बच्चो अब क्या होता है बेकिंग सोडा को जब हम हीट करें तो क्या प्रोडूस होता है कि क्या होत झीजिता तो बोलता है जब बेगिंग सोडा को गर daram किया जाता है या फिर यह भी पूषता ऐप में भुणा करेक्थ भी उखसीजन यानि कि जाव इसे गरम किया जाता है बेसेकली जब बेकिंग सोडाकान क्या करते है गरम करते है यानिकि ऑन AirC0 को जब डेल्टा शाइं होता है बच्छों फोछिट का जब इसे गर्म करते है ना तोывать फुर्षज ना तो यह इंचित में तूट जाता है जब इसे बर्न किया जाता है जब इसे जब इसे हीट किया जाता है तो यह तो तो टूट जाता है सोडियूम है डोजन कार्ब सोडियूम कार्बोनेट में कार्बन डायोक्सएड में एंड जल में ठीक है तो कई बड़ पुछा जाता है क्या होता है कि जब बेकिंग सोडा को गर्म किया जाता है ठीक है यह important question है इसका बच्चो यह reaction यह हो जाएगा इसका use होता है बच्चो से आपने देखा होगा पकोड़े वगएरा खास्ता पकोड़े होता है उनको फुलाने के लिए इनका उप्योग होता है बेकिंग सोडा को ठीक है ऐसे केक इसको खास्ता कचोड़ी पकोड़े इन सम्में क्या होता है बेकिंग सोडा का उप्योग होता है ठीक है तो यह एक्जाम के प्रेंट ओफिस है सबसे ज्यादा important है bleaching powder भी important है बेकिंग सोडा भी important है यह 5 प्रेंट है जो कि एक्जाम में पूछते ही पूछते है तो थर्ड यह दो पूंट हमारा वो था था बेकिंग फोडा तो फेचा पुम्हा रवह दरफ दावन जोडा कॉन सा क्वाण इसे कहते है वासिंग सोडा क्या देर है इसके चारे दिख रह एं तुम्हें और उंधिके रहें दिख रहे हैं सब से बड़े बात ऑथ 20 1998 क्या बहुत 10H2 यह है बच्चों एक नम्मर का पूछ देता है ऐसे बेकिंग सोडा का यह हमारा सोडियम अर्डियन कार्बोनेट तो एने टू सी ओ त्री इंटू 10H2 यह हमारे किसका फार यह हमारे किसका केमिकल फार्मॉला है वासिंग सोडा का ठीक है तो यह कैसे प्रोडूस होता है यह इन मोल्स ओफैस्टु उसरे हम रियक्ट कर एंगे बच्चों हमारे किसका निर्वान होगा सोडियम तो हमारा बच्चों हो जाएगा हमारा दावन सोडागा किसक Wayara बशुद्स क प्रोड़न केलिए ठीक है इसका यूज क्या होता है विरंजग चूरं के लिए होता है सबाँ कर Theseansen Magical के लिए होता है ठीक है तो आप यूजए हम दिखाजेगा इसका सफय के लिए होता है सफ करना ओँए क्लिसका साबून Buffalo Kythe होता है ठीक है काच के लिए इसका यूज के जाता है इंडस्ट्री में इसका यूज होता है अक्सर बहुत ज्यादा तो यह धावन सोड़ा ठीक है यह कुछ पॉइंट है यह इक्वेशन है आप इसे देख लीजिए एक वर जब वैन सोडियम कार्गोनेट रियक्स विट टैन कहा है इनका की वाजसीं होडा का रियक्सन कैसे फोधा है और बेकिन शौटा रियक्षन कैसे होता है इस्से पहले हमने पॉद्ह यूज पेड्ली पाडर प्रट ता उससे पहले मालस तो में फड्ञिया मैं आनो में यूत यो में Gust्ष करोंश भीम्सरायक साने रिक्शन कैसे गासे सब्सक्रेशा अजिए belt बन्स कर्कार निब्सान कर्णा सब्सक्रेशा अब है और स्वाइड-शिए मधिढरेशा वह क्लेशा मधिट इस 222 दो हिंध Колि 100 दो भी ओफ्सक्रेश्ट फैलद Clay्सानी ऀक लिच निट करेंगे तो वनेगा जो के बच्चो जिपसम होता है क्या होता है जिपसम ठीक है जिपसम जो कि यह 400 कुछ इसकेलवीन होता है बच्छो देख लेना 443 पर जब हम इसको हीट करते हैं जब कैलसियम सलफट को हमारा पी यह क्या हो गया हमारा पी जब रियक्ट करता है बच्छो डेर मोलिकॉल एक्स तरवाज में पूछता है कि कैसे जिपसम निर्मान होता है थिक सनु का निर्मान होता है है सलसी । हाफ होता है यह सक लिए थेको करा सकए निर्मान होता है । सब्सक्राइब करने तो इसके लिए हम किसका उप्योग करते हैं खिलोने में भी इसका उप्योग किया जाता है ठीक है तो इस इस दा मोश्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक ऑफ आवर चेप्टर नमबर टू ठीक है तो आज हमने पास से 6 चीजों के उपर डिसकस किया कि कैसे हम हमारा वासिंग शोड़ा का निर्मान होता है तो हर एक केमिकल फानगुला मैंने लिख रखा था और आज की क्लास हम यही पर खतम करते हैं जो कि हमारा चेप्टर नमबर टू खतम हो चुका आप एक्सोसाइज के कोश्चन जरूर बनाएगा जो भी एक्सोसाइज के इंटर बनाएगा जब